नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारे पूर्व जनरल V.K.Singh के द्वारा एक चैनल को दिए गए इंटरव्यू के दौरान जो बातें कही गई हैं कि किस तरह से इंडिया POK को इंडिया के अंदर शामिल करेगा और उसका क्या प्लान है, उसी के ऊपर बात करेंगे और उसके ऊपर इंडिया ने काम करना भी शुरू कर दिया है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज तक के प्रोग्राम ई एजेंडा के अंदर बोलते हुए हमारे minister of state for road transport and highway mister V.K.Singh, जो कि पूर्व आर्मी चीफ भी हैं, उन्होंने कहा कि पूरा कश्मीर भारत को बिलोंग करता है और जो POK जिस पे पाकिस्तान ने अवैध कब्जा कर रखा है, जल्द ही इंडिया के अंदर शामिल कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जैसे कि अब गिलगित बाल्टिस्तान के अंदर चुनाव होना है, तो ऐसे में दोस्तों उनका कहना है कि उनकी आर्मी जो है वही सारा कुछ करती है, बाकी पाकिस्तान की सरकार जो है वो किसी के भी काबिल नहीं है और वहां के जब लोगों के साथ जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है उससे जल्द ही वे एक ऐसा डिसीजन लेने वाले हैं कि उन्हें वर्ल्ड वाइड उनके स्टैंड के लिए समर्थन मिलेगा। और उन्होंने कहा कि जिस तरह से पाकिस्तान कर रहा है, मुझे नहीं लगता कि दुनिया का कोई भी देश उसके साथ में स्टैंड करेगा। और वहीं अगर इंडिया की बात करें तो पूरी दुनिया हमारे साथ है, स्पेशली जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की एक इमेज बनी है ग्लोबल स्फीयर के अंदर, उसका हमें बेनिफिट जरूर मिलेगा और अंत के अंदर ये सारी सिचुएशन हमारे फेवर के अंदर जाएगी। और उन्होंने कहा कि वे 12 साल कश्मीर के अंदर काम कर चुके हैं, ऐसे में वहां पर किस तरह से चीजें काम करती हैं और आउटसाइड कैसे काम करती हैं वे सारी देख चुके हैं और अभी जो प्लान बनाए गए हैं वो पूरी तरह से सक्षम है और इनके ऊपर आगे भी काम हो रहा है। ऐसे में किसी भी तरह की घबराने की जरूरत नहीं है और ये प्लान पूरी तरह से कामयाब होगा और कश्मीर पूरा जो है वो भारत के अंडर में जल्द ही आएगा। और उन्होंने ये भी कहा कि वे क्लियरली कुछ भी नहीं कहना चाहते हैं, केवल एक इशारा देना चाहते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो डिसाइड कर लिया है वो जल्द ही पूरा होगा, लेकिन इसका समय नहीं बताया जा सकता क्योंकि ये अपने समय के हिसाब से ही काम करेगा। और दोस्तों V.K.Singh का ये कमेंट उस समय पर आया है जब हमारे रीजनल मेट्रोलॉजिकल सेंटर ने POK का भी फोरकास्ट बताना शुरू किया है टीवी के अंदर, यानी कि वो हिस्सा जो पाकिस्तान ने अवैध रूप से कब्जा कर रखा है अब उसका फोरकास्ट किया जाता है इंडिया के अंदर, ऐसे ही जैसे कि वो हमारा एरिया हो, हालांकि वो हमें बिलोंग करता ही है। और ये दोस्तों Jammu and Kashmir meteorological sub division के अंडर में आता है और 5 मई से गिलगित बाल्टिस्तान और मुजफ्फराबाद के भी मौसम का हाल बताना शुरू किया गया है। और दोस्तों आईएमडी के डायरेक्टर जनरल एम मोहापात्रा ने कहा कि जब से ये अगस्त लास्ट ईयर के अंदर जम्मू और कश्मीर को 2 यूनियन टेरिटरीज के रूप में बांटा गया है, तभी से वे मुजफ्फराबाद और गिलगित बाल्टिस्तान के एरियाज का फोरकास्ट वेदर का बाइफर्केशन करते रहे हैं और अभी 5 मई से उसको हमने ऑफिशियली टीवी पे दिखाना शुरू कर दिया है। तो अब इन दो सिटीज ने भी दोस्तों हमारे नॉर्थ वेस्ट डिवीजन के अंदर आना शुरू कर दिया है। और दोस्तों जो नॉर्थ वेस्ट डिवीज़न है उसके अंदर अभी नाइन सब डिवीज़न आती हैं, जिसके अंदर जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश और वेस्ट उत्तर प्रदेश और ईस्ट राजस्थान और वेस्ट राजस्थान आते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, जो किसी ने नहीं सोचा था कि जम्मू और कश्मीर से धारा 370 हट जाएगी, क्योंकि दोस्तों ये टेम्परेरी होते हुए भी इतने सालों से लगी हुई थी और इसे कोई छेड़ने की भी कोशिश नहीं कर रहा था। तो दोस्तों ये भी पॉसिबल हो गया और सारे देश ने ये चीज़ देखी है। तो ऐसे ही दोस्तों इंडिया का प्लान है POK को इंडिया के अंदर शामिल करने का, जिसके ऊपर स्टेप वाइज काम होना है और वो दिख भी रहा है। और ये एक दोस्तों दिखाया गया है कि हाँ हम इसे अपना एरिया मानते हैं और एक संदेश भी दिया गया है और जल्द ही दोस्तों उसे इंडिया के अंदर शामिल भी कर लिया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।